नमस्कार दोस्तों, live study Allahabad YouTube channel पे मैं उत्पल मणि त्रिपाठी आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों चलिए, रात के नौ बज चुके हैं। नौ बजे का जो सेशन होता है TGT PGT और LT GRADE की परीक्षा के लिए नागरिक का हम लोगों का एक प्रैक्टिस सेशन होता है। इसमें मैं आप लोगों के लिए नियमित रूप से प्रश्नों की एक सीरीज को लेके उपस्थित हो जाता हूं। कल मैंने आप लोगों से कहा था दोस्तों कि भारतीय संविधान को मैं आप लोगों के लिए कराऊंगा, भारतीय संविधान के प्रश्नों को, लेकिन आ, कुछ कारणों से संविधान के प्रश्नों को मैं आज आप लोगों के बीच लेके उपस्थित नहीं हो पाया हूं। तो आज भी हम लोग जो है स्टेटमेंट वाले प्रश्नों को ही करेंगे। सही समय पे मुझे ध्यान नहीं आया कि मैंने आप लोगों से संविधान के प्रश्नों को कराने के लिए कहा है, तो ध्यान न आने की वजह से आज के लिए जो पीडीएफ तैयार हुआ वो भी स्टेटमेंट का ही हो गया। तो आज भी हम लोग जो है दोस्तों आप लोगों के लिए स्टेटमेंट के ही सवालों को मैं लेके उपस्थित हो गया हूँ। तो जैसा कि देख रहा हूँ आप सभी लोग जो है हमारे साथ जुड़ गए हैं, काफ़ी सारे लोग जुड़ गए हैं। तो आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को दोस्तों आप लोग लाइक और शेयर अवश्य करें, अपने दोस्तों मित्रों तक पहुंचाने का प्रयास करें। चलें तो सेशन की तरफ हम लोग बढ़ा जाए। आप लोगों को ऑडियो वीडियो सब कुछ एकदम क्लियर मिल रहा है, एक बार तेजी से कमेंट करके बताइए। ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर मिल रहा है आप सभी लोगों को? तेजी से कमेंट करेंगे सब लोग। यदि आप सभी को ऑडियो वीडियो क्लियर मिल रही हो तो एक बार तेजी से कमेंट करके बता दीजिए। चलें ठीक है, तो अब सीधे चलेंगे हम लोग आज के सेशन की तरफ और आज के सेशन के पहले प्रश्न को हम लोग देखेंगे दोस्तों। आज के सेशन का पहला प्रश्न देखिए, कुछ तो जो है दोस्तों आपके मैक्सिमम 90% सवाल आपको सीधे स्टेटमेंट वाले मिलेंगे। 90% सवाल सीधे स्टेटमेंट वाले मिलेंगे, स्टेटमेंट मिलेंगे। कुछ जो है दोस्तों 10% सवाल आपके जो स्टेटमेंट से स्टेटमेंट को तोड़ मरोड़ के या स्टेटमेंट से ही पूछ लिए जाते हैं, स्टेटमेंट से बन जाते हैं, उन सवालों को भी इसमें मैंने रखा है। चलिए, जैसे इसका पहला एग्जाम्पल आप लोगों के लिए है, निम्नलिखित में से किसने कहा कि प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति का जीवन भद्र बर्बर था? आप लोग उत्तर करेंगे दोस्तों इस प्रश्न के लिए।
प्राकृतिक अवस्था के मनुष्य के जीवन को भद्र बर्बर किसने कहा है? हॉब्स, लॉक, रूसो और हेनरी मेन में से किसी एक का चुनाव कर लीजिए, तेजी से उत्तर करिएगा सभी लोग। समय का विशेष ध्यान रखेंगे दोस्तों आप लोगों के लिए। नियमित रूप से 45 स्टेटमेंट मैं लेके उपस्थित होता हूँ, 45 स्टेटमेंट आज के भी क्लास में आप लोगों के समक्ष में रखूंगा, तो उत्तर आप लोग तेजी से करना शुरू करेंगे। सी विकल्प के लिए जो है, जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ आप लोग रूसो की बात कर रहे हैं, तो रूसो महोदय ने जो है वो प्राकृतिक अवस्था के मनुष्य को भद्र और बर्बर कहा था। उत्तर आप सभी का सी विकल्प के लिए बिल्कुल सही हो जाएगा। जितने सारे लोगों ने सी विकल्प का चुनाव किया है उन सभी का उत्तर बिल्कुल यहाँ पे सही है। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्नों पे चलेंगे। चलिए, क्या बात है, क्यों रोना आ रहा है आपको? चलिए, जॉन लॉक के राजनीतिक दर्शन में, जॉन लॉक के राजनीतिक दर्शन में सही क्रम चुनिए दोस्तों। ये एक एक प्रश्न जो है आज आप लोगों को स्टेटमेंट के अलावा मिल जाएगा, तो आप लोग इसका भी उत्तर करने का प्रयास करेंगे। और जो लोग पेड बैच वाले हैं उनके लिए जो है दोस्तों, आज मैं आप इसके बारे में जॉन लॉक के राजनीतिक दर्शन के बारे में आप लोगों से बात कर रहा था, उस समय मैंने बताया था, तो आप लोग सावधानी से उत्तर करेंगे और इस सीरीज को पूरा भी करेंगे। यदि कोई आप में से इस सीरीज को पूरा करना चाहता है तो वो पूरा भी कर सकता है। क्योंकि आज मैंने बात किया था इस, इस पे, तो इस प्रश्न को आज के सेशन में मैंने शामिल कर लिया है। चलें चलें तेजी से उत्तर करिए। सभी लोग जो है डी विकल्प की बात कर रहे हैं, प्राकृतिक अधिकार, प्राकृतिक अवस्था, अनुबंध और उसके बाद से नागरिक समाज। चलें इसको पूरा भी करेंगे। ये पूरा विकास है या इसके बाद भी कोई अवस्था आती है? एक बार तेजी से कमेंट करके बताएंगे सभी लोग। पेड बैच वाले ज्यादा आलसी हैं अभी, आ, उनको स्पेशली निमंत्रण भेजना पड़ेगा तब आएंगे वो लोग। चलिए कोई बात नहीं, आप लोग इसको पूरा करेंगे। कोई इसको पूरा करना चाहेगा या पूरा है ये? एक बार तेजी से उत्तर करके बता दीजिए। सब लोग डी विकल्प की बात कर रहे हैं, सबका उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन ये जो क्रम दिया हुआ है ये पूरा दिया हुआ है या अधूरा है, बस इतना आप लोगों से जानना चाह रहा हूं मैं।
चलिए ठीक है, आप लोग प्रश्न को या तो समझ नहीं पा रहे हैं और नहीं तो आप लोग अपने में ही व्यस्त हैं, तो ध्यान रखिएगा। सबसे पहले प्राकृतिक अधिकार या नैसर्गिक अधिकार भी इसको कभी-कभी लिखा जाता है। उसके बाद से नैसर्गिक अधिकार के बाद से आपकी प्राकृतिक अवस्था, सामाजिक अनुबंध, नागरिक समाज, और इसके बाद से जो है दोस्तों अगला क्रम जो आता है वो आता है आपके राज्य का। एक चीज आप लोग ध्यान रखेंगे जरूर जॉन लॉक से, बहुत ही सामान्य सी बात है दोस्तों, बस राज्य, तो आप लोग इसमें जो है राज्य को ध्यान रखेंगे। अब नागरिक समाज और राज्य को जो है आप लोगों को बस समझ लेना है। आप सभी को पता है दोस्तों कि लॉक महोदय जो समझौता कराते हैं, लॉक महोदय का समझौता जो है वो दो समझौता है। एक समझौता जो है व्यक्ति और व्यक्ति के बीच में होता है। जब व्यक्ति और व्यक्ति के बीच में समझौता होता है तो व्यक्ति व्यक्ति के बीच में पहले समझौते से नागरिक समाज की उत्पत्ति होती है, और जब व्यक्ति और व्यक्ति के बीच समझौता हो जाता है तो व्यक्ति और स्टेट के बीच में या संप्रभु के बीच में जो समझौता होता है दोस्तों, उस समझौते से जो है वो राज्य की उत्पत्ति होती है। तो ये अंतिम अवस्था है राज्य, आप लोग इसको जो है ध्यान रखेंगे। मेरी बात आप सभी लोग यदि समझ गए हैं तो डी विकल्प के साथ आप लोगों का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। <laughs> अगला प्रश्न दिया है, वह व्यक्ति जिसने भूमि के एक टुकड़े पर अधिकार करके यह कहा यह मेरा है, वह नागरिक समाज का वास्तविक संस्थापक था। यह कथन किसका है? तेजी से उत्तर करेंगे आप सभी लोग। <coughs> सभी लोग उत्तर करेंगे। चलें तेजी से उत्तर करिए, प्रश्न पे आइए आप सभी लोग। जिसका नेट प्रॉब्लम कर रहा है वो अपने अपना सोल्यूशन खुद ढूंढे। आप लोग जो है वो क्लास को इंटरप्ट ना करें प्लीज। चलें उत्तर करेंगे। वह व्यक्ति जिसने भूमि के एक टुकड़े पर अधिकार करके यह कहा कि यह मेरा है, नागरिक समाज का वास्तविक संस्थापक है। किसका कथन है दोस्तों? जितने सारे लोग इसमें रूसो की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर सी विकल्प के लिए बिल्कुल सही हो जाएगा। आप लोग सी विकल्प के साथ ही जाएँगे। चलें बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न पे चलेंगे। किसके बारे में कह रहे हैं दोस्तों? जमीन के टुकड़े पे अधिकार करने वाले व्यक्ति के बारे में कह रहे हैं कि जिसने पहला जो वह व्यक्ति जो ज़मीन के किसी एक भाग पर अधिकार करके बाउंड्री लगा के या उसका बाड़ लगा के इसने कहा होगा कि अब मेरा है, उसको आपके रूसो महोदय जो है वो नागरिक समाज का वास्तविक संस्थापक मानते हैं। उत्तर आपका सी विकल्प के लिए सही हो जाएगा। जो लोग इस प्रश्न में जो होगा सी विकल्प का चुनाव कर रहे होंगे, उन सभी का उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न आपको दिया है, निम्न में से कौन विद्वान प्लेटो को मुक्त समाज का शत्रु मानता है? किसने जो है वो प्लेटो को मुक्त समाज का शत्रु कहा था? उत्तर तेज़ी से कर देंगे। Leo Strauss, Karl Popper, Hannah Arendt या आपके विलियम जेम्स। चारों में से एक को चुनिए, तेज़ी से उत्तर करिए जितनी तेज़ी से संभव हो सके। अभी जी जी नहीं, अभी पूरी तरीके से जो है वो ठीक नहीं हूँ। मुक्त समाज का शत्रु माना जाता है। या मुक्त समाज का शत्रु प्लेटो को किसने कहा था? या किसका कथन है कि प्लेटो मुक्त समाज का शत्रु है? स्टेटमेंट से ये प्रश्न जो है आप लोगों के बनता है। जो लोग इसमें कार्ल पॉपर का चुनाव करेंगे उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। बी विकल्प के साथ ही आप लोगों को जाना है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपको दिया है, किसने कहा जो अरस्तु का आदर्श राज्य है वही प्लेटो का द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य है? कल भी इस स्टेटमेंट को संभवतः मैंने आप लोगों के लिए कराया था, आज रिपीट हो गया। कभी कभार एक आध स्टेटमेंट जो है दोस्तों, दो चार स्टेटमेंट रिपीट हो जाते हैं, तो उसके लिए आप लोग क्षमा करिएगा, वो आप लोगों के याद करने के लिए ही बढ़िया होगा। अब हर स्टेटमेंट को याद रख पाना कि इस स्टेटमेंट को मैंने पहले कराया है या नहीं कराया है, ये संभव नहीं हो पाता है। ऐसी स्थिति में कुछ जो है दो चार स्टेटमेंट भूल जाते हैं, तो उसके लिए जो है आप लोग उसको रिपीट करके और आगे बढ़ जाएँगे। चलें, जो अरस्तु का आदर्श राज्य है वही प्लेटो का द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य है, किसने कहा है? सभी लोग तेजी से उत्तर उत्तर करेंगे दोस्तों। तो जो लोग इसमें सेवाइन महोदय की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर सही हो जाएगा। सेवाइन महोदय के लिए कल मैंने आप लोगों को बताया था कि सेवाइन ने कहा है कि अरस्तु का आदर्श राज्य प्लेटो का द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य है। सभी लोग इस प्रश्न में सी विकल्प के साथ ही जाएँगे। प्लेटो ने अपना द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य, मैंने कल आपसे पूछा था कि किस पुस्तक में या किस रचना में जो है इन्होंने द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य की कल्पना की है, या आदर्श राज्य के अलावा कोई और व्यवस्था किस पुस्तक में दी है। कल किसी ने भी इस प्रश्न का उत्तर नहीं दिया था। तो आप लोग ध्यान रखेंगे दोस्तों, जब आदर्श राज्य की परिकल्पना प्लेटो की विफल हो जाती है, उसके बाद जो है इन्होंने अपनी पुस्तक लॉज में जो है एक आ, सेमी आदर्श राज्य का कॉन्सेप्ट दिया था। आप सभी ने इसको पढ़ा होगा, तो आप लोग जरूर ध्यान रखेंगे। उसी को द्वितीय आदर्श राज्य सेवाइन महोदय कहते हैं। चलें, आपका उत्तर जो होगा वो सी विकल्प के लिए बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न है, किसने कहा मनुष्य स्वतंत्र जन्म लेता है फिर भी वह हर जगह बेड़ियों में जकड़ा हुआ है? अब इस प्रश्न के लिए आप लोगों को सोचने की जरूरत नहीं होगी, ये भी स्टेटमेंट कई बार करा चुका हूं। तो जो लोग इसमें रूसो महोदय का चुनाव करेंगे उन सभी का उत्तर सही हो जाएगा। मैंने हमेशा आपसे कहा है कि जकड़ना या बांधना कार्य किसका है? रस्सी का। और रस्सी का रिलेशन किससे बनेगा? रूसो से। तो आप लोग यदि को रिलेट कर पाएंगे तो आप सभी का उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप सभी लोग सी विकल्प के साथ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न आपको दिया है कि वास्तविक कानून उसका आदेश है जिसे दूसरों को आदेश देने का अधिकार प्राप्त है। कथन किसका है दोस्तों? उत्तर तेजी से करेंगे। बोदा, रूसो, लॉक और हॉब्स में से किसी एक को चुन के और अपना उत्तर करने का प्रयास करिए। चले, सभी लोग उत्तर करेंगे। बिल्कुल दोस्तों, आप सभी लोगों के जो है वो सहयोग की आवश्यकता है, आप सभी लोगों के सपोर्ट की आवश्यकता है। तो आप सभी लोग जो है अपना सहयोग, अपना सपोर्ट लाइक और शेयर के माध्यम से जो है वो कर सकते हैं। बाकी कुछ भी आप लोगों से मैं कभी भी डिमांड नहीं करता हूं। यदि आप जो है Live Study Allahabad परिवार की के सदस्य के रूप में अपने आप को मानते हैं, मैं आप सभी लोगों को Live Study Allahabad परिवार का सदस्य मानता हूं। तो इस परिवार की समृद्धि में या इस परिवार को जो है आगे बढ़ाने में आप सभी लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका होगी। उसके लिए आप लोगों को सिर्फ इतना करना पड़ेगा कि आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करिए। चैनल पे यदि आप पहली बार आए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को दबा लीजिए, जिससे आपको नियमित समय से वीडियो का जो है वो नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो को ज्वाइन कर सके टाइम से। चलें, प्रश्न क्या है? वास्तविक कानून उसका आदेश है जिसे दूसरों को आदेश देने का अधिकार प्राप्त है। चलें, बहुत ही बढ़िया। तो जो लोग इसमें हॉब्स की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर जो होगा सही हो जाएगा। हॉब्स महोदय ने कहा था दोस्तों, वास्तविक कानून उसका आदेश है जिसको दूसरों को आदेश देने का अधिकार है। ये अपने संप्रभु लेवियाथन की बात कर रहे हैं। तो जो लोग, आप सभी को पता है दोस्तों कि हाब्स का जो शासक है या हाब्स का राजा सीधे कह लीजिए, क्योंकि राजतंत्र की बात ये करते हैं, राजतंत्र का समर्थन करते हैं। तो हाब्स का जो राजा है दोस्तों, इन्होंने, इनका मानना है कि ये कानून के से जो है वो बंधा हुआ नहीं है, कानून से ऊपर है। राजा के लिए जो है दोस्तों, राजा कानून का निर्माण करता है, इसलिए कानून से बंधा हुआ नहीं है। और जब लाक महोदय आते हैं तो लाक महोदय कहते हैं कि जनता जो है वो सर्वो सर्वोपरि है। ये राजा को एक बार जब आप समझौता कर लेते हैं तो राजा सर्वोपरि हो जाता है, सम, संप्रभु हो जाता है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे कि ये कानून से नियंत्रित नहीं होता है हॉब्स का शासक। इसीलिए कहा है कि वास्तविक कानून उसका आदेश है जिसे दूसरों को आदेश देने का अधिकार है, और दूसरे को आदेश देने का अधिकार किसको है? इनके संप्रभु शासक को है। साथ ही आप लोग जरूर ध्यान रखेंगे दोनों में अंतर हॉब्स और लॉक के शासक में, कि लॉक का शासक जो है वो जनता के समर्थन से जो है दोस्तों जनता की इच्छाओं के अनुरूप कार्य करता है, क्योंकि लॉक ने संप्रभुता जनता में निहित रखी है और हॉब्स जो है वो संप्रभुता शासक को दे देते हैं। तो आप लोग ध्यान रखिएगा इसका। सभी लोगों का उत्तर जो होगा इसमें डी विकल्प के लिए सही हो जाएगा। आगे बढ़ जाएंगे, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न आपको दिया है जी, अगला प्रश्न दिया है कि निम्नलिखित में से किस सिद्धांतवादी ने कहा है मैं समस्त मानव जाति की एक सामान्य प्रवृत्ति एक के बाद दूसरी शक्ति प्राप्त करने की शाश्वत तथा अनवरत अभिलाषा को प्रस्तुत करता हूं, जो केवल मृत्यु के साथ ही समाप्त होती है। बहुत ही बढ़िया स्टेटमेंट है। हॉब्स, लॉक, रूसो और ग्रीन में से किसी एक को चुनिए, तेजी से उत्तर कर दीजिए आप सभी लोग। <coughs> मैं समस्त मानव जाति की एक सामान्य प्रवृत्ति एक के बाद दूसरी शक्ति प्राप्त करने की शाश्वत तथा अनवरत अभिलाषा को प्रस्तुत करता हूं, जो केवल मनुष्य, जो केवल मृत्यु के साथ ही समाप्त होती है। सामान्य प्रवृत्ति, किस सामान्य प्रवृत्ति की बात कर रहे हैं या किस सामान्य प्रवृत्ति की तरफ जो है संकेत कर रहे हैं, एक बार तेजी से उत्तर करेंगे आप सभी लोग। सभी लोगों का उत्तर जो है हॉब्स के लिए आ रहा है, बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन ये किस प्रवृत्ति की तरफ, मैं समस्त मानव जाति की एक सामान्य प्रवृत्ति, वो सामान्य प्रवृत्ति क्या है, एक बार आप सभी लोग तेजी से कमेंट करके बताने का प्रयास करेंगे। आप सभी लोगों ने जो है हॉब्स को, लॉक को, जो है रूसो को पढ़ा होगा, बहुत ही अच्छे से पढ़ा होगा, समझा भी होगा इनके सामाजिक समझौते को। तो आप लोग एक बार तेजी से उस सामान्य प्रवृत्ति के बारे में बता दीजिए, ये वो किस सामान्य प्रवृत्ति की बात कर रहे हैं, तेजी से उत्तर करेंगे आप सभी लोग। <laughs> चलिए चलिए, कल भी मैंने आप लोगों से बात किया था, आप लोग समय से उत्तर देना नहीं चाहते हैं। तो मानव जाति की जो एक सामान्य प्रवृत्ति है वो है भैया संघर्ष। ठीक है, आप लोग ध्यान रखिएगा, इस संघर्ष की बात कर रहे हैं। और ये संघर्ष जो होता है दोस्तों, ये मृत्यु तक, अंतिम समय तक मनुष्य के साथ जुड़ा रहता है। आप सभी लोग इसको ध्यान रखिएगा।
जी नहीं, प्राकृतिक अवस्था नहीं, मनुष्य के संघर्षशील स्वभाव की, मनुष्य के स्वभाव को जो है झगड़ालू बताया था, मारपीट करने वाला बताया था। संघर्ष की बात ये करते हैं कि मरते दम तक मनुष्य जो होगा वो अपने लाभ के लिए संघर्ष करता रहेगा। तो आप सभी लोग संघर्ष के साथ जाएंगे। फिलहाल इस प्रश्न में ए विकल्प आप सभी का बिल्कुल सही है। आगे बढ़ेंगे, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न दिया है, क्रांति का कारण सदैव असमानता में पाया जाता है, यह कथन किसका है? बार्कर, अरस्तु, सेवाइन या सिंक्लेवर, चारों में से किसी एक को तेजी से उत्तर करिए। इसी स्ट्रगल के कारण ही मैंने आपको बताया था कि इस संघर्ष की प्रवृत्ति के कारण ही जो है हॉब्स महोदय ने मनुष्य को अल्पजीवी भी कहा था, क्योंकि लड़ते लड़ते मर जाता था अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, अपने लाभ को प्राप्त करने के लिए, अपनी इच्छाओं के लिए संघर्ष करता था प्राकृतिक अवस्था में, और वो जो है दोस्तों लड़ते लड़ते मर जाता था। इसीलिए जो है हॉब्स का जो संप्रभु है वो इस संघर्ष का, का then है, क्योंकि हॉब्स का मानना था कि जब मनुष्य संघर्ष कर रहा है या मनुष्य झगड़ालू है तो उसको नियंत्रित करने वाला एक शक्तिशाली व्यक्ति चाहिए, और उस शक्तिशाली व्यक्ति के रूप में अपने संप्रभु शासक को इन्होंने प्रस्तुत किया था। तो आप लोग चलिए आ जाइए, क्रांति का कारण सदैव असमानता में पाया जाता है, यह <laughs> कथन किसका है? सभी लोग इस प्रश्न के लिए उत्तर कर रहे हैं। जितने सारे लोग इसमें अरस्तु की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। क्रांति का कारण सदैव असमानता में ही पाया जाता है, ये स्टेटमेंट आपके अरस्तु का है। सभी लोग इस प्रश्न में जो है बी विकल्प के साथ जाएंगे, उत्तर बी विकल्प के लिए सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपको दिया है पॉलिटी यानी संवैधानिक जनतंत्र कहीं अधिक अस्थायी व्यवस्था है जिसमें क्रांति की संभावना कम रहती है, यह कथन किसका है? उत्तर तेजी से करेंगे सभी लोग। पॉलिटी कहीं अधिक अस्थायी व्यवस्था है जिसमें क्रांति की संभावना कम रहती है। प्लेटो, अरस्तु, सिसरो या पॉलिबियस। चलें तो जितने सारे लोग फिर से अरस्तु का चुनाव कर रहे हैं उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल अरस्तु के लिए ही सही होगा। इन्होंने पॉलिटी को कहा था दोस्तों, पॉलिटी यानी संवैधानिक जनतंत्र, इनकी रचना है, आप सभी को पता है दोस्तों पॉलिटी, और इसमें जो है वो संवैधानिक जनतंत्र का इन्होंने समर्थन किया था। और ऐसी स्थिति में इन्होंने कहा था कि यह अस्थायी व्यवस्था है, इसमें क्रांति की संभावना जो है वो कम रहती है। उत्तर आपका बी विकल्प के लिए बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ जाएंगे, अगले प्रश्न पे चलेंगे। प्रश्न दिया है, यदि प्लेटो आज जीवित होते तो आधुनिक साम्यवादियों से अधिक साम्यवादी होते, यह कथन किसका है? अरस्तु, बार्कर, मैक्सी या रूसो, चारों में से किसी एक का चुनाव करके उत्तर कर दीजिए भैया। यदि प्लेटो आज जीवित होते तो आधुनिक साम्यवादियों से अधिक साम्यवादी होते।
चलें तो जो लोग इसमें मैक्सी महोदय की बात करेंगे उन सभी का उत्तर सही हो जाएगा। मैक्सी महोदय का स्टेटमेंट है, यदि प्लेटो आज जीवित होते तो आधुनिक साम्यवादियों से अधिक साम्यवादी। तो प्लेटो को जब भी जो है वो साम्यवादियों से अधिक साम्यवादी की बात की जाए तो आप लोग हमेशा मैक्सी का चुनाव कर लीजिएगा। पुराने साम्यवादियों और आधुनिक साम्यवादियों दोनों को मिलाने के लिए यदि दो किसी दो वस्तुओं को आपस में अच्छे से मिक्स करना होता है तो किसका चुनाव किया, किससे, किस मशीन से मिलाया जाता है भैया? मिक्सी। आप सभी लोगों ने मिक्सर जो है वो सुना होगा। आप लोग मसाला उसमें जो है अच्छे से आ, क्या करते हैं, मसाला उसमें आप लोग बना लेते हैं। तो इन्होंने जो है आपके मैक्सी महोदय ने जो है पुराने साम्यवादियों से जो है वो अधिक उपयोगी बता दिया आपके इनको, या कह दिया कि प्लेटो आज जीवित होते तो आधुनिक साम्यवादियों से अधिक साम्यवादी होते। तो आप लोग इसमें जो है ध्यान रखिएगा, मैक्सी के लिए उत्तर आप सभी का बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न आपको दिया है प्लेटो का नया, चलें। अच्छा जी, समझ रहा हूं मैं आप लोगों की शरारत भी मैं समझता हूं, ऐसी बात नहीं है। प्लेटो का न्याय संबंधी सिद्धांत स्थिर या निष्क्रिय, आत्मानुवादी, अनैतिक, अव्यवहारिक और अमनोवैज्ञानिक है। किसने कहा था भैया? तेजी से उत्तर करिएगा। आप लोग जैसे याद कर सकें। मैक्सी से जो है वो आप मिक्सर बनाएं, मिक्सर ग्राइंडर बनाएं या जो कुछ भी बना लें, उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप लोगों को याद रहना चाहिए। चलिए, जॉर्ज सेवाइन, अरस्तु या सिल्कनेयर, किसने कह दिया भैया प्लेटो का न्याय संबंधी सिद्धांत स्थिर या निष्क्रिय आत्मानुवादी के संदर्भ में? अरे मैं भी इसी दुनिया में रहता हूं, मैं भी इसी जो है वो जनरेशन का हूं। हो सकता है कि आ, कुछ लोगों से साल दो साल चार साल का अंतर हो, तो मैं भी आप सभी लोगों की, आप, आप लोगों की भावनाओं को समझता हूँ, ऐसी बात नहीं है। चलिए, तो जो लोग इस प्रश्न में जो है दोस्तों बारकर महोदय की बात कर रहे होंगे उन सभी का माफ करेंगे, सेवाइन महोदय की जो लोग बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। सेवाइन महोदय ने जो है वो आपके न्याय संबंधी सिद्धांत जो प्लेटो का है उसको निष्क्रिय, आत्मानुवादी, अनैतिक और अव्यवहारिक बताया था। आप लोग अव्यवहारिक और अमनोवैज्ञानिक, तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे जब भी आपसे पूछा जाए कि न्याय सिद्धांत को निष्क्रिय किसने कहा, आत्मानुवादी किसने कहा, या अनैतिक किसने कहा, अव्यवहारिक किसने कहा, या अमनोवैज्ञानिक किसने कहा, तो इसका श्रेय जो है वो आप लोगों के बी विकल्प के साथ जाता है। सभी लोगों का उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। चले ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न, रिपब्लिक केवल राजनीति पर लिखी गई पुस्तक मात्र ही नहीं वरन शिक्षा पर लिखी गई एक ऐसी उत्कृष्ट रचना है जो इससे पहले कभी नहीं लिखी जा सकी। आप लोग उत्तर करेंगे भैया किसका स्टेटमेंट है। चले, बहुत बहुत धन्यवाद कमलेश जी, आप लोग मेरी चिंता करते हैं, बहुत ही अच्छी बात है। चले, अच्छी बात है, आप <laughs> किसी भी एज में हो आप लोग, कहने का बस मतलब ये है कि जनरेशन मेरा भी वही है जो आप लोगों का है। चलिए उत्तर तेजी से करेंगे। तो जितने सारे लोग इसमें रूसो महोदय का चुनाव कर रहे हैं उन सभी का उत्तर यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। रूसो महोदय ने रिपब्लिक को राजनीति पर, राजनीति के अलावा शिक्षा पर लिखी गई जो है वो सबसे उत्कृष्ट रचना भी इसको माना था। तो आप लोग इस प्रश्न में रूसो महोदय के साथ जाएंगे, आप सभी का उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा ए विकल्प के साथ। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न दिया है, सेवाइन कहता है कि अंग्रेजी भाषी जातियों ने जितने भी राजनीतिक दार्शनिकों को जन्म दिया उनमें डैश कदाचित महानतम है। किसके बारे में बात कर रहे हैं? हॉब्स, लॉक, रूसो और बेंथम में से किसी एक को चुन के उत्तर करिए आप। जी बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए उत्तर भी करिए, प्यार के साथ थोड़ा जो है वो जरूरी है, आप लोग ज्ञान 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 भी ग्रहण करें, क्योंकि अंततः एग्जामिनेशन हॉल में ज्ञान ही आप लोगों के काम आएगा। तेजी से उत्तर करेंगे, थोड़ा सा समय दे दीजिए मुझे आप लोग।
चले, बहुत ही बढ़िया दोस्तों। तो जो लोग इसमें हॉब्स महोदय की बात कर रहे हैं उन सभी का उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। सेवाइन महोदय कहते हैं कि अंग्रेजी भाषा में जितने भी जो है वो दार्शनिक जन्मे हैं, राजनीतिक दार्शनिकों के संदर्भ में बात की जा रही है, उसमें सबसे ऊंचा स्थान या सबसे महान जो व्यक्ति है वो हॉब्स है। किस कृति की वजह से? अपने लेवियाथन की वजह से। उत्तर आप सभी लोगों का जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा जी। तो आप सभी लोग इसमें ए विकल्प के साथ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला दिया है, प्रत्येक व्यक्ति सबके हाथों में अपने को समर्पित करते हुए किसी को भी किसी के भी हाथों में अपने को समर्पित नहीं करता है। अब ये मिली जुली बात किसने की है दोस्तों कि अपने आप को जो है सबके हाथों में समर्पित भी करता है और किसी के हाथ में समर्पित नहीं करता है। जी बिल्कुल गर्म पानी ही ले रहा हूं आप सभी लोग, आप सभी लोगों के सामने गर्म पानी करके जो है मैंने रखा हुआ है ऑलरेडी बॉटल में, और उसको बीच बीच में लेता रहता हूं जब जरूरत पड़ती है। तो चलो तेजी से उत्तर करेंगे। कौन ये बात करता है कि प्रत्येक व्यक्ति अपने आप को समर्पित भी करता है और नहीं भी करता है? चले, तो जो लोग इसमें रूसो महोदय का चुनाव करेंगे उन सभी का उत्तर सही हो जाएगा। आगे बढ़ जाएंगे, अगले प्रश्न पे चलेंगे। निम्नलिखित में से किसने नागरिक शक्ति की परिभाषा इस प्रकार की है? डैश संपत्ति को विनियमित करने तथा उसके उसके संरक्षण करने तथा ऐसे कानून को लागू करने में समुदाय की शक्ति का उपयोग करने के लिए शक्ति के साथ विधि बनाने का अधिकार, ये सभी सार्वजनिक हित के लिए होता है। आप लोग उत्तर करेंगे Machiavelli, Thomas Hobbes, John Locke या रूसो। तेजी से उत्तर कर दीजिए। शक्ति को परिभाषित करते हुए किसने कहा था दोस्तों? संपत्ति को विनियमित करने तथा उसके संरक्षण करने तथा ऐसे कानूनों को लागू करने में समुदाय की शक्ति का उपयोग करने के लिए शक्ति के साथ विधि बनाने के अधिकार। चले, बहुत ही बढ़िया। तो जो लोग इस प्रश्न में फिर से जॉन लॉक की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर सही हो जाएगा। आप सभी लोग जो है लॉक के साथ जाइएगा। सी विकल्प के लिए आप लोगों का उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। जितने सारे लोगों ने इसमें सी विकल्प का चुनाव किया है उन सभी का उत्तर बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आप लोगों के लिए है कि अपने किस पुस्तक में हीगल लिखता है बौद्धिक ही वास्तविक है और वास्तविक ही बौद्धिक है? उत्तर बहुत जो है दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि यह स्टेटमेंट किस पुस्तक में लॉक हीगल के द्वारा दिया गया है या लिखा गया है कि बौद्धिक ही वास्तविक है और वास्तविक ही बौद्धिक है। उत्तर तेजी से करने का प्रयास करेंगे। Philosophy of right, phena phenomenology of the spirit, the science of logic, encyclopedia of the philosophical science. तेजी से उत्तर कर देंगे किसी एक विकल्प के लिए जिस पे आपको सबसे ज्यादा भरोसा हो या जिसको आपने पढ़ा हो। तेजी से उत्तर करेंगे। समय आप लोग काफी पीछे चल रहे हैं क्या वीडियो में? ऐसा क्यों हो गया है? दो दिन से मैं देख रहा हूं, मैं प्रश्न को लेके आगे बढ़ जाता हूं। अभी आप लोगों का सी विकल्प के लिए उत्तर आ रहा है। अच्छा, सी विकल्प इसी प्रश्न के लिए आप लोग उत्तर कर रहे हैं। चले नहीं, आप लोग काफी पीछे चल रहे हैं। ये आ, कुछ जो है इंटरनेट की समस्या की वजह से हो रहा है। तो जो लोग इसमें फिलॉसफी ऑफ राइट की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। फिलॉसफी ऑफ राइट में जो है आपके हीगल महोदय ने कहा है कि बौद्धिक ही वास्तविक है और वास्तविक जो है वही बौद्धिक है। आप लोग इस प्रश्न में ए विकल्प के साथ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला दिया है आ, और मैं पीटर हूं जिसने अपने स्वामी की अवहेलना की है। चलिए तेजी से उत्तर करेंगे, किसका स्टेटमेंट है? और मैं पीटर हूं जिसने अपने स्वामी की अवहेलना की। कथन किसका है? अरस्तु का, जॉन स्टुअर्ट मिल का, लेनिन या मैकियावेली। चले चले, बहुत ही बढ़िया। तो जो लोग इसमें जो है बी विकल्प की बात कर रहे हैं जॉन स्टुअर्ट मिल की, उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। आपके जॉन स्टुअर्ट मिल महोदय ने जो है कहा है कि मैं पीटर हूं, या आप लोग ऐसे अपनी भाषा में इसको याद करिए, मैं पिटौर हूं, मैंने अपने स्वामी की जो है अवहेलना की है। ये जॉन स्टुअर्ट मिल ने बेंथम के यांत्रिक फार्मूले का और जो है दोस्तों मात्रात्मक फार्मूला जो था उसकी जब इन्होंने उसको नकार दिया या उसको जब खारिज कर दिया, उसके बाद में इनको कहना पड़ा कि मैं पिटौर हूं या मैं पीटर हूं। तो आप लोग जॉन स्टुअर्ट मिल के लिए इसको याद रखेंगे। उत्तर आप सभी लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न आप लोगों के लिए दिया है कि युद्ध और तूफान पढ़ने के लिए सर्वोत्तम होते हैं, परंतु सहन करने के लिए शांति और स्थिरता ही सर्वश्रेष्ठ है। यह किसने लिखा है? एडमंड बर्क, बेंथम, महात्मा गांधी या ग्रामसी। चलें तेजी से उत्तर करेंगे।
युद्ध और तूफ़ान पढ़ने के लिए सर्वोत्तम होते हैं, परंतु सहन करने के लिए शांति और स्थिरता ही श्रेष्ठतर है। यह स्टेटमेंट जो है दोस्तों आपके उपयोगितावादी विचारक चलें बेंथम का है। जो लोग इसमें बी विकल्प का चुनाव करेंगे उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न दिया है, अगला स्टेटमेंट है, किसने इस वक्तव्य को स्थापित किया, राज्य को व्यक्तियों के आत्मसम्माननीय कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। चलें तेजी से उत्तर करेंगे। व्यक्तियों को, राज्य को व्यक्तियों के आत्मसम्माननीय कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। तेजी से उत्तर करेंगे आप सभी लोग। रूसो, कांट, मिल या ग्रीन में से किसी एक को चुन के आप लोग उत्तर कर देंगे। थोड़ा सा लाइक और शेयर की संख्या आप लोग बढ़ाएँ दोस्तों। पचास पचास परसेंट लोग भी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं कर रहे हैं। आप सभी से निवेदन है कि वीडियो के नीचे जो है आप एक बार लाइक बटन को, अपने अंगूठे को थोड़ा कस दीजिए, लाइक बटन को हिट करिए, उससे आपके अकाउंट बैलेंस से कोई पैसा वैसा नहीं कटने वाला है। चलें तो तेजी से उत्तर करेंगे। राज्य को व्यक्तियों के आत्मसम्मानीय कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। चलें तो जो लोग इस प्रश्न में जॉन स्टुअर्ट मिल की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। जॉन स्टुअर्ट मिल जो है आप सभी को पता है कि कार्यों का विभाजन जो है वो दो रूपों में ये करते हैं। किन कौन कौन से दो रूप हैं? स्वविषयक और परविषयक। स्वविषयक कार्यों को जो है दोस्तों आत्मसम्माननीय कार्य कहा गया है, के श्रेणी में रखा गया है, और इसमें जो है वो राज्य को हस्तक्षेप की अनुमति नहीं होती है। ठीक है, आगे बढ़ जाएँगे इस प्रश्न के साथ। आपका उत्तर जो होगा सी विकल्प के लिए सही हो जाएगा। हमेशा ध्यान रखेंगे कार्यों का विभाजन जो है वो आत्म जी <coughs> स्वविषयक और परविषयक के रूप में सी जॉन स्टुअर्ट मिल ने किया है। प्रश्न ये पूछा जाता है आप लोगों से। अगला दिया है, मानव चेतना स्वतंत्रता की कामना करती है, स्वतंत्रता में अधिकार शामिल है और अधिकार राज्य की मांग करते हैं, किसने कहा था? उत्तर तेजी से करिएगा। मान, मानव चेतना स्वतंत्रता की कामना करती है, स्वतंत्रता में अधिकार शामिल है और अधिकार राज्य की आ, मांग करते हैं, किसका मानना है दोस्तों ये?
चले, तो आपका समय जो है दोस्तों इसमें समाप्त हो गया। अब इस प्रश्न को लेके आप लोगों को कंफ्यूज रहने की जरूरत नहीं है। किसी किसी किताब में आपको बार्कर भी लिखा हुआ मिल जाएगा, लेकिन मूल रूप से ये स्टेटमेंट जो है ये आपके टी एच ग्रीन महोदय का है, ठीक है। कुछ कुछ पुस्तकों में जो है वो बार्कर महोदय के साथ जो है इसको मान लिया जाता है। तो सबसे ऑथेंटिक उत्तर जो है आपका ग्रीन महोदय के साथ आपको जाना है। यदि ग्रीन महोदय विकल्प में न दिए हो तब आपको बार्कर के साथ जाना है। जो 2018 में LT ग्रेड का एग्जाम हुआ था, 18 में जो एलटी का एग्जाम हुआ है उस एलटी के एग्जाम में ये स्टेटमेंट पूछा गया, ठीक है। अब मुझे ध्यान नहीं आ रहा है और मैं ढूंढ भी नहीं पाया, आप लोगों को एक बार चेक करना पड़ेगा। हालांकि एलटी का एग्जाम जो है लोक सेवा आयोग कराता है और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पता नहीं किस आंसर को सही मानेगा। तो एक बार आप सभी लोग यदि किसी प्रीवियस ईयर में टीजीटी में पीजीटी में यदि ये सवाल पूछा गया हो तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि आयोग ने, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने किस आयोग को, किस उत्तर को आंसर माना था अपना, क्योंकि मूल स्टेटमेंट यह है ग्रीन का। कुछ कुछ किताबों में जो है बार्कर के बारे में भी लिखा है कि बार्कर ने इस स्टेटमेंट को दिया था। तो ऐसी स्थिति में तो LT ग्रेड में यदि ग्रीन को स्वीकार किया गया होगा, यही सर्वथा सत्य है, इसमें कहीं कोई समस्या नहीं है। अब कुछ किताबें कंफ्यूज करती हैं तो उसके लिए हम लोग आ, <coughs> कुछ नहीं कर सकते। तो एक बार 2018 एलटी चेक करेंगे और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के किसी भी एग्जाम में यदि ये सवाल आया हो तो आप लोग इसको जो है उसमें भी देख लेंगे कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड क्या आंसर मानता है। <coughs> यह विचार किस विचारक का है कि युद्ध हितकर है, क्योंकि इसमें देश प्रेम और राज्य भक्ति की भावना की पुष्टि होती है। तेजी से उत्तर करेंगे, तेजी से उत्तर करेंगे। <laughs> यह विचार किस विचारक का है कि युद्ध हितकर है, क्योंकि इसमें देश प्रेम की, देश प्रेम और राज्य भक्ति की भावना पुष्ट होती है। उत्तर तेजी से कर देंगे। बोतल रखा करिए, बोतल। चले, जो लोग इसमें सी विकल्प की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। आप सभी लोग हीगल के साथ ही जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न आपको दिया हुआ है, किसने कहा स्वतंत्रता अतिशासन का विलोम है?
चले तेजी से, तेजी से उत्तर करिए। किसने कहा स्वतंत्रता अतिशासन का विलोम है? चले तो <coughs> जितने जितने सारे लोग इसमें सीले महोदय का चुनाव करेंगे उन सभी का उत्तर सही हो जाएगा। सीले महोदय ने जो है दोस्तों स्वतंत्रता को अतिशासन का विलोम बताया था। बहुत ही फेमस स्टेटमेंट है, इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। स्वतंत्रता अतिशासन का विलोम है किसने कहा है? सीले ने कहा है। मैंने भी आप लोगों को कई बार करवा रखा है। आगे बढ़, बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपको दिया है, राजनीतिक स्वतंत्रता आर्थिक समानता के बिना एक कल्पना है, यह किसने कहा था? J S Mill, T H Green, Laski या जी डी एच कोल, चारों में से एक को चुन लीजिए और उत्तर कर दीजिए भैया। राजनीतिक स्वतंत्रता आर्थिक समानता के बिना एक कल्पना है। चलें तो कल्पना या कपोल कल्पना की बात जो है आपके कोल महोदय करते हैं, जी डी एच कोल के साथ जाएंगे, उत्तर सही रहेगा। अगला प्रश्न, किसने कहा दंड एवं पुरस्कार के द्वारा समाज सुख की वृद्धि करना ही सरकार का मुख्य उद्देश्य है? चलें, दंड एवं पुरस्कार के माध्यम से सुख की वृद्धि करना सरकार का मुख्य उद्देश्य है। चलें, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। इतनी कल से इतनी ज्यादा रेमेडी आप लोग मुझे बता देते हैं कि उसकी वजह से मैं कंफ्यूज हो जाता हूं कि मैं किस रेमेडी को ट्राई करूं। चलिए फिलहाल उत्तर करिए। दंड एवं पुरस्कार के द्वारा समाज सुख की वृद्धि करना ही सरकार का मुख्य उद्देश्य है, किसका स्टेटमेंट है? चलें तो जो लोग जेरेमी बेंथम का चुनाव करेंगे उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। आपके बेंथम महोदय ने कहा था कि दंड एवं पुरस्कार के माध्यम से समाज में सुख की वृद्धि करना सरकार का मुख्य उद्देश्य है। ये विकल्प के साथ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। निम्नलिखित में से किसने राज्य को लोगों की संस्कृतियों की सामूहिक चेतना के मूर्त रूप में देखा है? उत्तर कर देंगे तेजी से इस प्रश्न के लिए दोस्तों। निम्नलिखित में से किसने राज्य को लोगों की संस्कृतियों की सामूहिक चेतना के मूर्त रूप में देखा है? आपको जी जी डब्ल्यू एफ हीगल दिया हुआ है, जेरेमी बेंथम, जॉन लॉक या टी एच ग्रीन, किसी एक का चुनाव करके तेजी से उत्तर कर देंगे।
चले, बहुत ही बढ़िया। तो जो लोग इसमें टी एच ग्रीन की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। टी एच ग्रीन महोदय का मानना है दोस्तों कि राज्य जो है लोगों की संस्कृतियों की सामूहिक चेतना का मूर्त रूप है। चलें, इस प्रश्न में टी एच ग्रीन के साथ जाएंगे, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न दिया है, किस राजनीतिक विचारक ने विचारक के दर्शन को सूकर दर्शन की संज्ञा दी जाती है? चलिए तेजी से उत्तर करिए आप सभी लोग, किस राजनीतिक विचारक के दर्शन को सूकर दर्शन की संज्ञा दी जाती है और किसने दी दी है? आप सभी लोग उत्तर करेंगे। चले, आप लोगों को समझ में आना चाहिए कि आप किसका आंसर दे रहे हैं, बाकी किसी के आंसर को आप लोग ना देखिए। ये अच्छी बात है कि आप लोगों को कैसा नंबर भेजना चाहते हैं भेज दीजिए। चलें, सूकर दर्शन की संज्ञा दी जाती है किसके दर्शन को? चलें, तो जितने सारे लोग इसमें <laughs> बेंथम की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर जो होगा दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा। बेंथम के दर्शन को सूकर दर्शन की संज्ञा जो है आपके कार्लाइल महोदय ने दी थी। हमेशा ध्यान रखेंगे किसने कहा था, कार्लाइल ने कहा था कि बेंथम का उपयोगितावाद जो है वो क्या है, एक सूकर दर्शन है, या आपके इसको कार्लाइल ने पिग फिलोसफी या सूकर दर्शन कहा है। दोनों शब्द याद रखेंगे, पिग फिलोसफी या सुगर सूकर दर्शन। बेंथम के उपयोगितावाद को कार्लाइल ने ये संज्ञा दी है आलोचना करते हुए। उत्तर आपका डी विकल्प के लिए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, शक्ति नहीं इच्छा राज्य का आधार है, कथन किसका है? कांट, रूसो, बोसांके और टी एच ग्रीन में से एक को चुनिए, तेजी से उत्तर करिए। शक्ति नहीं इच्छा राज्य का आधार है। अब ये जो है बच्चों वाला प्रश्न है, कई बार करा चुका हूं, तो जो लोग इसमें टी एच ग्रीन का चुनाव करेंगे उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। शक्ति नहीं इच्छा राज्य का आधार है, ये आपके टी एच ग्रीन का स्टेटमेंट है। आगे बढ़ जाते हैं, अगला प्रश्न आपको दिया है कि निम्नलिखित में से किस विचारक ने मनुष्य के कार्य का प्रेरक तत्व सुख की प्राप्ति एवं सुख दुख से बचाव की इच्छा को माना है? बहुत ही बढ़िया, Thomas Hobbes, J S Mill, Herbert Spencer या जेरेमी बेंथम।
जी बिल्कुल, कार्लाइल ने बेंथम के उपयोगितावाद को जो है वो सुकर दर्शन। जी कहीं कहीं पे आपको <coughs> अभी उसको क्लियर कर दूँगा, मिल की बात जो है वो मैं आप लोगों को क्लियर कर दूँगा। कुछ कुछ किताबों में देखिए, किताबों के साथ समस्या ये है ना, जो कॉपी पेस्ट वाली किताबें हैं उन्होंने जो है वो सबसे ज्यादा समस्या आप लोगों के लिए खड़ा कर रखी है। या कुछ ऐसे राइटर हैं जिन्होंने थोड़ा सा जो है अपने दिमाग का प्रयोग नहीं किया और बात को इधर उधर को रिलेट करके और आप लोगों के लिए समस्या खड़ी कर दी। सूकर दर्शन कार्लाइल हमेशा ध्यान रखिएगा। आगे अभी उस प्रश्न पे बात करते हैं। चलें तो इस प्रश्न में भी आप लोग जेरेमी बेंथम की बात करेंगे, आप सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा। बेंथम ने उपयोगितावाद में सुख की प्राप्ति एवं दुख से बचाव की <coughs> इच्छा को जो है दो, दोस्तों मनुष्य के <coughs> का कार्य जो है वो माना था कि मनुष्य के सभी कार्य जो होते हैं वो सुख की प्राप्ति के लिए और दुख से अपने बचाव के लिए होते हैं। उत्तर डी विकल्प के लिए सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपको दिया है कि निम्नलिखित में से किसने कहा था कि एक संतुष्ट सुअर की अपेक्षा एक असंतुष्ट माना होना अधिक श्रेष्ठ है, एक संतुष्ट मूर्ख की अपेक्षा एक असंतुष्ट सुकरात होना अधिक श्रेष्ठ है। अब इस प्रश्न के लिए आप लोग उत्तर करिए, तब बात करते हैं। चले, बहुत ही बढ़िया। एक संतुष्ट सुअर की अपेक्षा एक असंतुष्ट सुकरात होना अधिक श्रेष्ठकर है। चले, बहुत ही बढ़िया। तो जो जितने सारे लोग अब इस प्रश्न में सी विकल्प का जॉन स्टुअर्ट मिल की बात अभी आप लोगों ने पूछा था कि जो है वो सूकर दर्शन जो है दोस्तों मिल ने भी कहा है, कुछ कुछ पुस्तकें जो हैं वो ऐसा लिख देती हैं, तो आप लोगों को उसके लिए परेशान नहीं है होना है। आपके जॉन स्टुअर्ट मिल ने भी जो है दोस्तों आलोचना करते हुए कहा था कि एक संतुष्ट सुअर की अपेक्षा एक असंतुष्ट माना होना अधिक श्रेष्ठ है या अधिक अच्छा है। किसके संदर्भ में कहा है? बेंथम के उपयोगितावाद की आलोचना करते हुए कहा है। इसका मतलब ये नहीं हुआ इस कथन का कि एक संतुष्ट सुअर की अपेक्षा एक असंतुष्ट सुकरात होना या माना होना अधिक अच्छा है, एक संतुष्ट मूर्ख की अपेक्षा एक असंतुष्ट सुकरात होना अधिक जो है वो श्रेष्ठ है। इसका कहीं पर भी ये मतलब नहीं हुआ कि आपके जो है जॉन स्टुअर्ट मिल ने या जेएस मिल ने इसको बेंथम के उपयोगितावाद को जो है पिग फिलोसफी कह दिया।
ये बस कंपैरेटिव बात कर रहे हैं, कंपेयर करते हुए बस ये कह रहे हैं, तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे। जब स्टेटमेंट पूछा जाए, एक संतुष्ट सुअर का स्टेटमेंट आपसे जब पूछा जाए, ठीक है, अ सेटिस्फाइड पिग, तो आप लोग बात करें किसकी करेंगे? जॉन स्टुअर्ट मिल की। और जब आपसे ये पूछा जाए कि उपयोगितावाद को या बेंथम को जो है, बेंथम की फिलॉसफी को किसने कहा था पिग फिलॉसफी या सूकर दर्शन, तब आप कार्लाइल का चुनाव करेंगे। इन केस यदि परीक्षा में इन दोनों में से कोई एक विकल्प ही रहता है, अब मान लीजिए कि स्टेटमेंट आपके पिग फिलॉसफी पूछा हुआ है और विकल्प में आपको कार्लाइल दिया ही नहीं है, ऐसा एक बार हो चुका है किसी एग्जाम में, तो ऐसी स्थिति में आप जो है वो मिल का चुनाव कर लेंगे, लेकिन यदि विकल्प में कार्लाइल दिया हो तब आप ऐसी बात नहीं करेंगे। चलें आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न, किसने इस विचार का उपहास किया कि पुष्पिन उतना ही अच्छा है जितना कि कविता? चले, पुष्पिन उतना ही अच्छा है जितना कि कविता, आप लोग उत्तर करेंगे समय का ध्यान रखते हुए। हॉब्स, बेंथम, मिल या ऑस्टिन। क्या सत्य बोल दिया आपने, इतना कठिन काम कर दिया हरिओम जी। कौन सा सत्य, मुझे भी उस सत्य से अवगत कराएँ। कोई किसी का मजाक वजाक ना बनाए। चलिए आप सभी लोग इसमें जो है सी विकल्प के साथ जाएँगे, जे एस मिल। पुष्पिन उतना ही अच्छा है जितना कि कविता। ये अभी स्टेटमेंट जो है आपके बेंथम के <laughs> उपयोगितावाद की आलोचना करते हुए जे एस मिल ने बोला था कि पुष्पिन उतना ही अच्छा है जितना कि कविता। तो आप लोग इसको ध्यान रखिएगा, कहीं कोई इसमें समस्या नहीं है। क्या कर <coughs> आपसे एक सेकंड रुक जाइए। ये स्टेटमेंट जो है ये बेंथम का है, आप सभी लोग इसमें बी विकल्प के साथ जाएँगे। माफी चाहता हूं, मैं आप लोगों को गलत कर रहा था। बेंथम का स्टेटमेंट है पुष्पिन उतना ही अच्छा है जितना कि कविता। ये स्टेटमेंट अभी आगे पूरा आएगा। नहीं नहीं, आप लोग इसमें जो है अभी उसको मैं इसको भी क्लियर कर देता हूं। इसमें आप लोग जो है वो बेंथम के साथ ही जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, आएगा वो भी प्रश्न आएगा जिसकी बात आप लोग कर रहे हैं। सार्वजनिक कल्याण विधायक का ध्येय होना चाहिए, किसका कथन है? उत्तर तेजी से करें। <laughs> सार्वजनिक कल्याण विधायक का ध्येय होना चाहिए।
जी बिल्कुल भी होगा, थोड़ा बहुत हमको भी आ, मैं भी माना हूं और हमसे भी भूल हो सकती है। राकेश जी कंफ्यूज ना होइए, बेंथम के साथ जाइए, आगे बात करते हैं। अभी सार्वजनिक कल्याण विधायक का देय होना चाहिए स्टेटमेंट। तो इसमें भी आप लोग बेंथम का चुनाव करेंगे। उपयोगितावाद से सारे स्टेटमेंट एक ही साथ आ गए हैं, कोई बात नहीं। अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न आपको दिया हुआ है, व्यक्ति अपने ऊपर अपनी देह और दिमाग पर संप्रभु है या कथन, यह किसने लिखा है? मिल, गांधी, बेंथम या नाजिक, चारों में से एक को चुनिए। व्यक्ति अपने ऊपर अपनी देह और दिमाग पर संप्रभु है, किसने लिखा है? चलो बहुत ही बढ़िया। तो जो लोग इसमें जेएस मिल का चुनाव करेंगे उन सभी का उत्तर बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। आप जेएस मिल के साथ ही जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न दिया, आज्ञा पालन का संभावित शरारत विरोध के संभावित शरारतों से कम है। आज्ञा पालन का संभावित शरारत विरोध के संभावित शरारतों से कम है। मी J S Mill, James Mill, Bentham और ब्लैकस्टोन। चलो उत्तर तेजी से करिए। गुड इवनिंग रजनी जी। हम्म आज्ञा पालन संभावित शरारत विरोध के संभावित शरारतों से जो है कम है, यह आपके बेंथम का स्टेटमेंट है। आप सभी लोग इस प्रश्न में जो है जाएंगे किसके साथ? सी विकल्प के साथ। उत्तर आप सभी का बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। मैकियावेली के प्रिंस को निम्नलिखित में से किसने आ, महान और एक वास्तविक राजनीतिक प्रतिभाशाली व्यक्ति की सच्ची धारणा की संज्ञा दी जिसका सर्वोच्च एवं महानतम उद्देश्य होता है? बहुत ही बढ़िया। बेंथम, जेएस मिल, हेगल और कार्ल मार्क्स। मैकियावेली के प्रिंस को निम्नलिखित में से किसने महान और वास्तविक राजनीतिक प्रतिभाशाली व्यक्ति की सच्ची धारणा की संज्ञा, क्या बात है, तेजी से उत्तर करिएगा।
चलें तो जो लोग इसमें हेगल का चुनाव करेंगे उन सभी का उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। सभी लोग इसमें सी विकल्प के साथ जाएंगे। चलें, हेगल का स्टेटमेंट है, आगे बढ़ते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। सुख की मात्रा समान होने की स्थिति में कबड्डी का खेल उतना ही अच्छा है जितना कि काव्य पाठ। यह कथन किसका है? मील, लॉक, हेनरी मैन या उपयुक्त में से कोई नहीं। अब उत्तर करिए इस प्रश्न के लिए। इस प्रश्न के लिए उत्तर करेंगे और मैं रुकूंगा, आप लोगों के उत्तर की प्रतीक्षा करूंगा, उसके बाद आगे बढ़ेंगे हम लोग। चलें, चलिए, कोई बात नहीं है, थोड़ी बहुत खांसी आ रही है तो ठीक हो जाएगी, उसमें कोई समस्या नहीं है। जब परिवार के सदस्य वीडियो को देखते हैं, यदि किसी समय किसी ने खोल दिया वीडियो, कोई देख रहा है और उसी समय <laughs> खांसी आने लगे, इस समय I think हमारे सिस्टर और आ, माता जी ये लोग जो है वीडियो को देख रहे होंगे और घर से मैसेज क्या मिल रहा है कि आप अपने स्वास्थ्य को लेके सचेत नहीं रहते हैं, उन आवश्यक कार्यों में आप लापरवाही बरतते हैं जो आपके स्वास्थ्य से संबंधित है। चलें, सुख की मात्रा समान होने की स्थिति में कबड्डी का खेल उतना ही अच्छा है जितना कि काव्य पाठ। अब इसमें डी विकल्प का चुनाव आप सभी लोग करेंगे। स्टेटमेंट ये भी जो है वो आपके बेंथम का है, ठीक है, ये भी स्टेटमेंट आपके बेंथम का ही है। जब कबड्डी और खेल की तुलना काव्य पाठ से की जाए तो अभी आप लोगों को बेंथम के साथ जाना है। आप लोग बेंथम के साथ ही जाएंगे, सभी लोग इसमें डी विकल्प के साथ जाएंगे, उत्तर सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। हम बेंथम से लेकर आज तक होने वाले ऐसे किसी वैधानिक सुधार को नहीं जानते जिस पर उसका प्रभाव ना पड़ा हो। यह कथन किसका है? बेंथम, गैटिल, हेनरी मैन या डायल? चारों में से एक को चुनिए, तेजी से उत्तर करिए।
चलिए कोई नहीं, आप सभी लोगों का जो है वो, आप लोग सभी लोग इतना प्रेम करते हैं और अपना समर्पण। अच्छा जी। तो ये दुर्गा मणि त्रिपाठी भी जो है आ गए, ये भी सही बात करने लगे। अच्छा ये हमारे छोटे भाई साहब हैं, ये भी बीच बीच में कभी कभार प्रकट हो जाते हैं मजा लेने के लिए। परिवार में एक सबसे, परिवार की सबसे अच्छी चीज क्या है ना, यदि आप परिवार में बड़े हैं और कभी माता पिता की तरफ से, यदि माताजी और पिताजी की तरफ से आ, बड़े बेटे को डांट पड़ती है तो जो छोटे वाले होते हैं ना, नीचे वाले भाई बहन, वो बहुत ही खुश होते हैं, उनको बड़ा मजा आता है, क्योंकि आ, उनको मौका मिलता तो है नहीं कि भैया को कभी वो कुछ बोल पाए, कभी उनको डांट पाए और उनसे कभी कह पाए। तो जब वो माताजी पिताजी को डांटते हुए या उनकी बात करते हैं, जब उनको कुछ कहते हुए देखते हैं या सुनते हैं, तो उनको जो है वो हृदय से आनंद की अनुभूति होती है और वो मजा लेना चाहते हैं। बहुत ही अच्छी बात है। चलिए, क्या है भैया स्टेटमेंट? हम बेंथम से लेकर आज तक होने वाले आ, आ, किसी वैधानिक सुधार को नहीं जानते जिस पर उसका प्रभाव न पड़ा हो। इस स्टेटमेंट के लिए आप सभी लोगों को जो है उत्तर करना था। चलिए, क्या है सही उत्तर उस, इसका? सभी लोगों ने कर दिया है क्या? चलें, तो जितने सारे लोगों ने हेनरी मैन का चुनाव किया होगा उन सभी का उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलें, सभी लोग इस प्रश्न में सी विकल्प के साथ जाएँगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। मनुष्य राज्य की आज्ञा का पालन इसलिए करता है क्योंकि वह जानता है कि अवज्ञा से होने वाले अहित की तुलना में आज्ञा पालन अधिक उपयोगी है। उत्तर तेजी से करेंगे आप सभी लोग। डेविडसन, बेंथम, सेबाइन या वेपर। चले, होता है। देखिए, समस्या समाज की ये है ना कि जो हमारे पास है, मैं किसी एक व्यक्ति की बात नहीं कर रहा हूं, सबके साथ। अब मेरा कोई बड़ा भाई कोई बड़ी बहन नहीं है, तो मुझे हमेशा ये लगता है काश कोई बड़ा भाई या कोई बड़ी बहन होती।
अभी आप में से किसी ने कहा कि मेरी कोई जो है छोटी बहन नहीं है, तो जिसके पास जो होता है कई बार वो उसका कद्र नहीं कर पाता है, उसकी इज्जत नहीं कर पाता है, और जो नहीं है उसके लिए वो सोचता है। तो आप सभी लोगों से को बस मेरा यही सुझाव रहेगा कि वर्तमान में जिए, जो आपके पास है उसके साथ आप जो है हंड्रेड परसेंट ईमानदारी से जो है आप उसके साथ जिए, उसको उसका जो अधिकार है उसे दें, प्रेम यदि उसका अधिकार है तो उसे प्रेम दें, यदि आपके सहयोग की उसको ज़रूरत है तो सहयोग दें। ये सारी चीज़ें इन सब वर्तमान में जीने का प्रयास करिए। मनुष्य राज्य की आज्ञा का पालन इसलिए करता है क्योंकि वह जानता है कि अवज्ञा से होने वाले अहित की तुलना में आज्ञा पालन अधिक उपयोगी है। तो जो लोग इस प्रश्न में बेंथम की बात कर रहे हैं उन सभी का उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा, बेंथम का स्टेटमेंट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न दिया है, राज्य की सहायता व्यक्ति के आत्मविश्वास के भाव को नष्ट कर देती है या उसके उत्तरदायित्व को दुर्बल बनाती है और चरित्र के विचार को कुंठित कर देती है। कथन किसका है? उत्तर तेजी से करेंगे, बातचीत बहुत हो गई है, तेजी से हम लोगों को चलना पड़ेगा। जी। अब बड़ा होने की भी अपनी अलग कीमत है, छोटा होने की भी अपनी अलग कीमत है। छोटों की हमेशा हमेशा समस्या क्या होती है, वो हमेशा कहते हैं कि किसी को भी कोई काम हो तो सीधे वो जो है जो सबसे छोटा है वो उसी को बुलाने लगता है, ये काम कर दो। भैया को कोई काम कहा जाता है तो भैया कह देते हैं कि अच्छा बाबू से कह दो वो कर देगा, छोटे से कह दो वो कह कर देगा। जो लोग बड़े हैं उनके साथ जिम्मेदारी जुड़ी हुई है। तो सबकी अपनी अपनी समस्याएँ हैं, सबको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जो है त्याग करना पड़ता है। संबंध इसी का नाम है, परिवार इसी का नाम है। चलिए, राजकीय सहायता व्यक्ति के आत्मविश्वास के भाव को नष्ट कर देती है। तो जो लोग इस प्रश्न में जो है आपके जीएस मिल की बात कर रहे हैं उन सभी का उत्तर जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा, जीएस मिल ने कहा था। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला दिया है, निम्नलिखित में से कौन इस बात से सहमत थे कि किसी सभ्य समुदाय के किसी सदस्य के ऊपर अधिकृत अधिकृत रूप से शक्ति का उपयोग करने का एकमात्र उद्देश्य अन्य को नुकसान पहुंचाने से रोकना है। चले <coughs> तेजी से उत्तर करेंगे। अरे पहले प्रश्नों को कर लीजिए, बात हम लोग बहुत करते हैं। जी। कभी भी सिक्के के एक पहलू को नहीं देखना चाहिए, दोनों पहलू देखिए। हर चीज के दो पहलू होते हैं, उनको देखिए।
चलें तो जो लोग इसमें जेएस मिल की बात कर रहे होंगे उन सभी का उत्तर जो होगा फिर से सही हो जाएगा, आप लोग मिल के साथ ही जाएँगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। चलिए अब अगला कोई प्रश्न नहीं। अब जो है हम लोगों का सेशन आज का यहीं पे कंप्लीट हो जाएगा। तो आप सभी को आज का सेशन कैसा लगा जरूर बताएँगे। यदि अभी तक आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो आपसे निवेदन है कि आप वीडियो को जो है वो सबसे पहले लाइक करें, साथ में वीडियो को अपने दोस्तों मित्रों तक जरूर शेयर करें। दोस्तों नियमित रूप से आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण सेशन लेके आता हूं। ईमानदारी से कह रहा हूं, आप सभी लोगों से ये पूरे भरोसे के साथ कह रहा हूं, पूरे कॉन्फिडेंस से कह रहा हूं कि ये जितने सारे प्रश्न मैं आप लोगों को करा रहा हूं ये सबके सब जो है दोस्तों आपकी सफलता में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। अब मैंने आप लोगों को हजार हजारों प्रश्न कराए हैं, एक दो हजार नहीं, दस बीस हजार से अधिक प्रश्न मैं आप लोगों को करा चुका हूं, दस हजार से अधिक प्रश्न मैं करा चुका हूं आप लोगों को। सारे प्रश्न आपके एग्जाम में नहीं आएंगे, लेकिन ये सारे प्रश्न मिलके आपका सिलेक्शन जरूर करा सकते हैं, ये मेरा दावा है। यदि आप नियमित रूप से हमारे साथ जुड़ के जो है वो अपनी तैयारी कर रहे हैं, अपने प्रश्नों का अभ्यास कर रहे हैं, तो जरूर निश्चित ही आप लोगों को सफलता मिलेगी दोस्तों। तो आप लोग थोड़ा सा मेरा भी सहयोग करें वीडियो को शेयर करने में, अपने दोस्तों मित्रों तक पहुंचाने के। संदीप जी कह रहे हैं सर आप प्रयागराज आ जाइए। बिल्कुल संदीप जी, बिल्कुल। नियमित रूप से जब आप अभ्यास आप लोग करेंगे, प्रश्नों को नियमित रूप से आप लोग देखते रहेंगे तो कभी आप लोगों को कोई समस्या नहीं होगी। परीक्षा कब होगी इसको लेके जो है वो काफी असमंजस की स्थिति है। मान के चलिए मई जून में आप लोगों का एग्जाम होगा, मई जून तक आप लोगों के एग्जाम की संभावना अभी है। तो आप लोग ये ना सोचिए परीक्षा कब होगी। कल आपको आप में से किसी को भी यदि कल नौकरी कोई मिल रही हो तो आप इसको छोड़ के चले जाइए, अपना ध्यान डिस्ट्रैक्ट करिए। कल परसों में यदि कहीं कोई नौकरी मिल रही हो, कहीं किसी जो है वो जिले में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट लगाया जा रहा हो आपको, एसडीएम लगाया जा रहा हो आपको, या सरकार आपके लिए कहीं नौकरी लेके बैठी है, तो आप लोग जो है वो अपनी तैयारी कम कर दीजिए, आप ध्यान इधर उधर करिए। लेकिन यदि आपके पास कोई मौका नहीं है तो परीक्षा आज हो, दो महीने बाद हो, चार महीने बाद हो, अपनी पूरी ताकत झोंक दीजिए, अपने आप को इतना स्ट्रांग कर लीजिए कि 125 में से 124 सवाल सही करके आइए। एक सवाल जो आयोग गलत देगा, एक दो सवाल उसको छोड़ दीजिए, बाकी 123 124 सवाल आप लोग जो है वो सही करिए। इतना अपने आप को मजबूत करिए।
हरिओम जी कह रहे हैं, सर, इस फिर तो इस साल भी शादी नहीं होगी। अरे क्यों नहीं शादी होगी? हो जाएगी शादी। मई जून में <laughs> आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। रिज़ल्ट <laughs> रिज़ल्ट आ जाएगा। अगस्त सितंबर में, नवंबर दिसंबर वाली लगन में कर लीजिए शादी। यदि कोई इंतज़ार कर रहा है तो। चलें। पहले नौकरी ले लीजिए, सब कुछ हो जाएगा। कोई भी काम आप लोगों का रुका हुआ नहीं रहेगा, ये शादी भी हो जाएगी। जो कुछ भी आपने अपने जीवन में सोच रखा है, वो सब कुछ आप लोगों के साथ, वो सब कुछ आपको मिल जाएगा। बस एक चीज़ की ज़रूरत है, वो है आपको एक अदद नौकरी की। ठीक है? और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि टीचिंग सिर्फ़ एक नौकरी नहीं है, टीचिंग एक ज़िम्मेदारी है और उस ज़िम्मेदारी का एहसास आप लोग करिए। आप सभी लोगों को ये मेरा सुझाव है कि यह बहुत ही ज़िम्मेदारी से किया जाने वाला कार्य है, क्योंकि आपकी आपकी वजह से एक जनरेशन जो है एक दिशा, सही दिशा या गलत दिशा में जा सकती है। जैसा आप काम करेंगे वैसा जो है दोस्तों आपको देखने को मिलेगा भविष्य में। तो ये सारी चीजें होती हैं। टीचर को सबसे पहले आदर्श स्थापित करना पड़ता है स्वयं का। तो स्वयं का एक अच्छा आदर्श स्थापित करिए, अपनी पर्सनैलिटी को एक ऐसी पर्सनैलिटी के रूप में डेवलप करिए। चलिए, हरिओम जी कह रहे हैं कि मस्टराइन चाहिए। आपको उन लोगों का दर्द नहीं पता है ना जिन लोगों को मस्टराइन मिली है। कभी मिलिएगा उनसे पूछिएगा। जीवन में पैसा सब कुछ नहीं होता है, आज ये एक चीज समझ लीजिए। तब आप यदि आज सारा समाज ऐसा हो जाए कि सबको आज जो है वो जो नौकरी कर रहा है उसको नौकरी वाली ही लड़की चाहिए, तो एक बार आप पीछे मुड़ के सोचिएगा, थोड़ा समाज को देख के सोचिएगा कि लड़की फिर क्यों बिना नौकरी वाले लड़के से शादी करे। ऐसा हो नहीं सकता है कि आप शर्त रखें और अगला शर्त रखें ही ना। छोड़िए फिलहाल इन सब बातों को, इसमें आज नहीं उलझना है। आप लोग जो है दोस्तों एंजॉय करिए, पढ़ाई लिखाई करिए, मस्त रहिए। जो आपकी इच्छा होगी मस्टराइन चाहिए होगा मस्टराइन से कर लीजिएगा, फिर स्कूटी पे बैठा के घुमाइएगा मस्टराइन को। आप।